गुड इवनिंग एवरीवन, मैं Dr. Swati Sharma English Sutraa में आप सभी का स्वागत करती हूँ। और आज मैं आप लोगों के लिए आ, दो चीज़ें मैंने ली हैं, The Lost Child Mulk Raj Anand का जो वर्क है, और इसके अलावा ट्रांसफॉर्मेशन जो है मैंने क्वेश्चंस ट्रांसफॉर्मेशन के लिए हैं जो मैं आप लोगों को अब इसमें करवाऊंगी और ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में आपको बताऊंगी। तो ये है टेस्ट सीरीज़ डे फोर। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। और तो पहले मैं ट्रांसफॉर्मेशन के क्वेश्चंस जो हैं वो ले रही हूँ, उसके बाद जो है वो मैं आ, आप लोगों के जो है लॉस्ट चाइल्ड के बारे में बताऊंगी। सबसे पहले ट्रांसफॉर्मेशन का मीनिंग समझिए कि ट्रांसफॉर्मेशन कहते किसे हैं। ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब होता है सेंटेंस को, एक सेंटेंस को, जैसे सेंटेंसेस होते हैं असर्टिव सेंटेंस जो अफर्मेटिव और नेगेटिव होते हैं, इंटेरोगेटिव और एक्सक्लेमेटरी, ऑप्टेटिव, ये जो सेंटेंसेस होते हैं इम्पेरेटिव्स, तो इनको ना सेंटेंसेस को हमें एक सेंटेंस को दूसरे फॉर्म में चेंज करना होता है विदाउट चेंजिंग इट्स मीनिंग, उसके मीनिंग चेंज करे बिना, तो इसे जो है ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं। ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब ये नहीं होता है कि मीनिंग चेंज बिल्कुल हो जाए। जैसे आप पहला सेंटेंस आप देखिए कि यहाँ पर ये लिखा है transform the given sentence into assertive. तो ये लिखा है कि ये सेंटेंस जो है पहले ये किस रूप में लिखा हुआ है, ये लिखा है how gorgeous is the sunset, ये एक्सक्लेमेटरी है। अब जब हम एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस को असर्टिव में चेंज करते हैं तो सबसे पहले इसका तरीका ये होता है कि सबसे पहले जो इसका ऑब्जेक्ट होता है उसे हम सब्जेक्ट बनाते हैं, ठीक है, सब्जेक्ट बनाते हैं। उसके बाद आ, जो भी वर्ब है उसको, जो हेल्पिंग वर्ब है वो लेते हैं, अगर हो आ रहा हो हेल्पिंग वर्ब है, वर्ब है, हम वर्ब लेते हैं। उसके बाद अगर हाउ या व्हाट दिया हुआ हो तो हाउ और व्हाट हटाकर उसकी जगह हम वेरी लगा देते हैं, ठीक है, उसकी जगह हम क्या लगा देते हैं, वेरी एडवर्ब लगा देते हैं। फिर उसके बाद हम जो है वो एडजेक्टिव लेते हैं। तो अब इस इस टेक्निक से अगर हम इसको करें तो ये होगा द सनसेट is how हटाकर वेरी गॉर्जियस। तो यह कहां पर दिख रहा है आपको, the sunset is very gorgeous. तो ये है इसका सी पार्ट जो है वो हुआ। Now question number two, transform the given sentence into superlative. तीन डिग्री की डिग्रीज होती हैं, पॉजिटिव, कंपैरेटिव एंड सुपरलेटिव। अब सुपरलेटिव डिग्री देखिए, no other metal is as expensive as gold, ये लिखा हुआ सुपरलेटिव डिग्री में ही है, मतलब इसका सेंस सुपरलेटिव है, लेकिन एज एज की वजह से ये पॉजिटिव डिग्री है। अब no other metal is as expensive, अगर नो अदर से शुरू हुआ हो तो उल्टा शुरू करते हैं, यानी कि यहाँ से सबसे पहले जो ये वाला है उसको सबसे हम पहले लाएंगे, यानी कि जो ऑब्जेक्ट है उसको पहले ले आएंगे। तो यहाँ पर हमने इसको लिया, फिर उसके बाद जो वर्ब आया, हेल्पिंग वर्ब है या कुछ भी आया, और फिर उसके बाद, अ, द प्लस सुपरलेटिव डिग्री लगाएंगे, और फिर उसके बाद, अ, और फिर उसके बाद ऑफ ऑल जो है, अ, इसमें, अ, यहाँ पर इसमें लगा देंगे। तो इसमें, अ, आप यहाँ से देखें, no other metal is as expensive as gold. तो यहाँ पर अदर नहीं लगाते हैं क्योंकि जब, अम, जब हम लोगों ने कंपैरिजन कर लिया, अदर जो होता है वो हटाने के लिए होता है। तो आप ये देखिए, gold is the most expensive of all metals, ठीक है, of gold is the, uh, most expensive of all metals. तो कहाँ दिख रहा है ये, यहाँ पर ये डी पार्ट में ये चीज दिख रही है। तो जैसे अगर मैंने यहाँ पर ये लिखा कि no other train is as fast as Rajdhani, as the Rajdhani Express, तो ये आएगा the Rajdhani is the fastest of all, uh, no other train is as fast as Rajdhani Express, तो ये आएगा the Rajdhani Express is the fastest of all trains. तो यहाँ पर ऑफ ऑल लगाते, अदर नहीं लगा सकते, सुपरलेटिव डिग्री में अदर का यूज नहीं करते। क्वेश्चन नंबर टू के बाद question number three, transform the given sentence into simple. Simple sentence का मतलब होता है वन फाइनाइट वर्ब, एक फाइनाइट वर्ब होगा तो वो माना जाएगा that is simple sentence. She said what that she was coming, ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है नाउन क्लॉज के साथ। She said, अब आप नीचे वाला देखिए, she will come today, ये, अ, सेंटेंस भी सिंपल सेंटेंस ही है क्योंकि she will come today, मगर सेंटेंस का सेंस भी तो वही निकलना चाहिए जो कहा गया है। She is coming, she told, जो कहा उसने अपने आने के बारे में बताया, तो she told of her coming. अब अगर हम यहां से करते हैं तो she told ये वन फाइनाइट वर्ब हुआ और उसके बाद प्रेपोजिशनल फ्रेज जो है वो आ गया, तो इसीलिए यहाँ पर ये और इसका सेंस बिल्कुल है, ऊपर वाले भी दोनों सिंपल सेंटेंसेस, मगर जो इसका मीनिंग है सेम वही मीनिंग इसमें निकलना चाहिए। ये नहीं कि जहां आपको एक फाइनाइट वर्ब दिखा भले ही सेंटेंस उसे मैच करता हो या ना करता हो लगा दीजिए। She said को उसने अपने आगमन के बारे में बताया तो she told of her coming. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है she treated me respectfully. तो इसको ना सेंटेंस को एडजेक्टिव में बदलना है। पहले हम ये समझते हैं कि ये सेंटेंस आखिर लिखा हुआ किसमें, she treated me how, तो ये जो रिस्पेक्टफुली है ना ये एडवर्ब है, ठीक है, adverb of manner. She treated me how, she treated me respectfully. अब अगर हम यहाँ से लेते हैं she treated me with respect, तो ये भी वही चीज़ हो गया, ये, अ, प्रेपोजिशनल फ्रेज है मगर काम जो है किसका कर रहा है, एडवर्ब का ही। She treated me how with respect, she respectfully treats me, she treats me respectfully आता है, वो वैसे ही सेंटेंस गलत है। She was respectful to me, is R am was were के बाद अगर कोई एडजेक्टिव आता है तो वो अपने ऐसे पहले वाले नाउन और प्रोनाउन के बारे में बताता है। तो she was respectful, तो she was respectful to me, ये चीज को जो हमें एडजेक्टिव बनाना है तो वो किससे बनेगा, सी पार्ट में है, she was respectful to me.
Now question number five देखिएगा। अब यहाँ पर है transform the given sentence into negative. बहुत सारे लोगों को ये लगता है नेगेटिव का मतलब होता है नॉट लगा दो और चीज़ ठीक हो जाएगी। ऐसा नहीं होता। अगर आपको सेंटेंस को नेगेटिव बनाना होता है तो आपको क्या करना होता है, सेंटेंस में नॉट लगाइए, उसके बाद जो उसका ऑपोजिट वर्ड है वो लगा दीजिए, ऑपोजिट। अब अगर आप मान लीजिए, अगर आप ये कह देंगे human is not immortal, sorry human is not mortal, तो वो सेंटेंस का मीनिंग चेंज हो गया। नॉट लगाते ही सेंटेंस नेगेटिव नहीं बन गया। ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब होता है the meaning should not get change, तो नॉट प्लस ऑपोजिट वर्ड लगाइए, ठीक है। तो इसमें क्या आएगा, जैसे अगर आप ये कहते हैं कि ही इज, uh, एक तरीके से लिटोड्स का तरह भी हो जाता है कि ही इज हैप्पी, तो ये जो है ही इज नॉट सैड, तो ये इस तरीके से ऑपोजिट लगाया जाता है। तो ह्यूमन इज नॉट, अब ये नॉट आया, फिर उसके बाद इमोर्टल, ऑपोजिट मोर्टल का ऑपोजिट इमोर्टल, तो इसलिए आएगा ह्यूमन इज नॉट इमोर्टल, ठीक है जी। तो ये हुए पांच क्वेश्चन यहां तक। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलिए दस क्वेश्चन कराने के बाद मुझे अपने दिल की कुछ बात आप लोगों से कहनी है तो मैं जरूर कहूँगी, मगर बात यही है कि ना मैं टाइम वेस्ट करती ना कुछ करती, तो लेकिन फिर भी थोड़े बहुत जो है वो आप लोगों से बात करना चाहूँगी। तो दस क्वेश्चन के बात करती हूँ। Transform the given sentence into complex. My ambition is to serve the country. My ambition is what? To serve the country. ये नाउन फ्रेज है क्योंकि टू सर्व इन्फिनेटिव का काम कर रहा है। अब हमें इस नाउन फ्रेज को नाउन क्लॉज में बदल देना है। तो नाउन क्लॉज किससे शुरू होगा? आप यहाँ पे देखिए कि नाउन क्लॉज जो है दैट से शुरू होता है, बेसिकली जो व्हाट का जवाब दे रहा है। तो इसमें दो जगह that that आ रहा है, बाकी नीचे वाले तो हटा दीजिए। My ambition is that I should serve my country, my I shall serve my country. अब यहाँ शुड इसलिए आना चाहिए क्योंकि इसमें जब हम कोई मॉरल, कोई ऑब्लिगेशन बताते हैं, कोई नैतिक कर्तव्य बताते हैं, तो हम शुड का यूज करते हैं। तो my ambition is that I should, my ambition is what? That I should serve my country. तो ये नाउन क्लॉज हुआ, नाउन फ्रेज को नाउन क्लॉज से बदल दिया, तो that is A. Now question number seven, many people want to travel the world. अब इसको हमें नेगेटिव में बदलना है। मैनी पीपल का मैनी का उल्टा करिए कि फ्यू uh, पीपल, तो मैनी uh, का फ्यू हो गया। अब उसके आगे हमने नॉट लगा देना है, तो हम क्या आएगा कि many people want to travel the, many people want to travel the world, isn't it, ये क्वेश्चन टैग लग गया। Many people don't want to travel the world, वैसे ग्रामेटिकली ये इनकरेक्ट नहीं है, मगर ट्रांसफॉर्मेशन के हिसाब से गलत इसलिए क्योंकि सेंटेंस का सेंस चेंज हो गया। तो आप यहाँ पर ये करिएगा, आप जरा डी ऑप्शन पे आइए, तो आपने यहाँ पे a few people want to travel the world अगर होता तो ये नेगेटिव नहीं होता, नेगेटिव नहीं है। Not a few people, not a few को अगर हम असर्टिव में करेंगे तो इसका मतलब हो गया many people want to travel the world. तो जैसे मैंने आपके बताया था कि नॉट लगाइए और अपोजिट वर्ड लगा दीजिए, तो यहाँ पर ये हो जाएगा, इसका आंसर होगा that's D.
Now question number 9, that chocolate is not sweet as sweet as this one. तो जब हमें कंपैरेटिव में बदलना होता है तो हम सबसे पहले क्या करते हैं कि इस जो आपका जो ऑब्जेक्ट होता है उसे पहले ले जाते हैं, ठीक है। फिर आ, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब या वर्ब जो भी लगाएंगे, फिर कंपैरेटिव डिग्री लगाएंगे, फिर then लगाएंगे और फिर उसके बाद जो सब्जेक्ट वाला पार्ट होता है वो लगाते हैं। अब this one को नहीं लगा सकते क्योंकि this chocolate को है, जब हमें आ, जब हमें आ, उसका रिपीटेशन रोकना होता है तो हम वन लगाते हैं, तो हम वो लगा लेंगे this chocolate, this chocolate. अब एक चीज और भी ध्यान रखिएगा, अगर कंपैरेटिव, अगर जो, जो आपका पॉजिटिव डिग्री है अगर वो नेगेटिव है तो कंपैरेटिव जो है वो अफर्मेटिव बनेगा। तो अब यहाँ कहेंगे this choc that chocolate is not as sweet as this one, तो क्या कहेंगे this chocolate is sweet. अब मैंने यहाँ पे लिखा हुआ भी देखिए, मैंने कहीं पर वो नहीं लगाया। अगर पॉजिटिव डिग्री आपकी में नेगेटिव सेंटेंस है तो कंपैरेटिव डिग्री में वो सेंटेंस अफर्मेटिव बनेगा। तो this chocolate is sweeter than that one, this chocolate is sweeter than that one, तो यह आ गया D. Now question number 9, transform the given assertive sentence into interrogative. Everybody has heard of Amitabh Bachchan. अब जब इस तरीके से आता है तो एवरीबडी को हम चेंज कर लेते हैं। एक चीज ये देखिएगा कि अगर असर्टिव सेंटेंस है को इंटेरोगेटिव में चेंज करना होता है, जैसे मान लीजिए एक सेंटेंस इस तरीके से है कि हमने यहाँ पर लिखा you are a student, तो ये सेंटेंस हमारा अफर्मेटिव है, अब हमें इसको इंटेरोगेटिव में बदलना है, तो हम क्या करेंगे, इसको ऐसे नहीं कर देंगे are you a student, ये सेंटेंस ग्रामेटिकली करेक्ट है, मगर अगर अफर्मेटिव सेंटेंस को इंटेरोगेटिव में बदलना होता है तो ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब होता है आप किसी से उस चीज़ का जो है ये कह रहे हैं कि उसमें अपनी सहमति दिखवा रहे हैं। तो you are a student, are you a student, ये तो साधारण इंटेरोगेटिव हो गया जब सेंटेंस, लेकिन ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब होता है the meaning should not get changed. तो you are a student को अब आप यहाँ पर ये जो ऐसे नहीं करेंगे, उसमें क्या करेंगे आप, इंटेरोगेटिव नेगेटिव बनता है वो, are you not a student, are you not a student. तो अफर्मेटिव सेंटेंस किसमें बनता है, नेगेटिव इंटेरोगेटिव में बनता है। ऐसे ही जब everybody has heard of Amitabh Bachchan, तो अगर एवरीबडी सेंटेंस में आ रहा हो तो वहां पे कर देते हैं हु। अब हु के साथ उसको नेगेटिव इंटेरोगेटिव में कर देंगे, who hasn't heard of Amitabh Bachchan, everybody has heard of Amitabh Bachchan. तो यहां आएगा who hasn't heard of Amitabh Bachchan. Transform the given sentence into complex. Her looks proclaim her innocence. कि उसके लुक्स जो हैं उसके, अब her looks proclaim her innocence, तो ये एक, एक सिंपल सेंटेंस है, complex. Her looks proclaim व्हाट, तो नाउन क्लॉज से बनेगा। Her looks proclaim what, her innocence, तो हर लुक्स प्रोक्लेम, uh, क्या, what, that she is innocent, तो her looks proclaim that she is innocent. तो ये हुए दस क्वेश्चंस। अब दस क्वेश्चन के बाद मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगी। भाई ऐसा है कि, अ, पहले सबसे पहले बहुत बहुत, अ, धन्यवाद उन लोगों को कि, अ, जिन लोगों ने, अ, मुझे जो है एक, अ, बहुत ही इस, इस, अ, बहुत ही टफ टाइम में मुझे, अ, जो है उन्होंने मेरी बात को समझा। और वो, और दूसरी एक बात मैं उन लोगों से कहना चाहूँगी कि, अ, भाई ऐसा है कि जो, अ, अ, मैं ना, अ, बार-बार एक ही बात को कहना चाहे, कल मेरी मदर की तेरहवीं है, ट्वेंटी एट्थ को मेरी मदर की तेरहवीं है, और, अ, मैं जो है आप सोच सकते हैं कि आज एक हफ्ता हुआ है मेरी माँ को गए हुए, ठीक है। उससे पहले वो बहुत बीमार थी और मैं जो है वो हॉस्पिटल में। अब आप ये सोच रहे होंगे ये औरत रोज़ आकर हमें क्यों ये कहानियाँ सुना रही। मैं सिर्फ उन लोगों से जो मेरे साथ दिल से जुड़े हुए हैं उनको ये बताने के लिए कि बहुत बहुत धन्यवाद जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं। मगर इस मोमेंट पे एक चीज़ ये होती है कि <laughs> ये कहना कि, अ, पीजीटी का छोड़ दिया, क्लासेस नहीं ली पीजीटी की, क्या करूँ यार। सच बात तो ये है कि मेरी माँ जो है ना जल्दी चली गई छोड़कर। उन्होंने सोचना चाहिए था कि भाई पहले यूट्यूब वालों का जो पीजीटी के जो ऐसे दीवाने हुए पड़े हैं पहले उनका तो काम करवा जाती, मुझे भी उनके साथ थोड़ा और रहने का मौका मिल जाता। अब बताओ पहले ही छोड़ के चली गई, इस चक्कर में मेरा जो है बीच का वो गैप आ गया। और वो तो एक बात ये है, पैसे नहीं लिए मैंने एक भी, भाई मैं तो बिल्कुल फ्री सर्विसेज दे रही हूँ, मैं बाउंड थोड़ी हूँ किसी भी तरीके की सर्विसेज देने के लिए। और तब उसके बाद लोग ये कह रहे हैं आपका दुख है ठीक है, लेकिन जो है आप, अ, टेलीग्राम पे सारा मटेरियल डाल देना। भाई मटेरियल मैं ही तैयार करती हूँ, उसके बाद वो टाइप होता है, मैं ढूंढती हूँ उस मटेरियल को। अब अगर मेरा स्टेट ऑफ माइंड इस तरीके से, तो मैं उनसे माफ़ी मांगना चाहूँगी कि यार मेरी माँ जल्दी चली गई, उन्होंने आप लोगों के बारे में सोचा। उन लोगों को कह रही हूँ मैं ये जिनके ये कमेंट आ रहे हैं कि मैडम जो है टेलीग्राम पे डाल दो, मैडम जो है, अ, पीजीटी की क्लास लेनी है, आप पे आठ क्लासेस ली, बाकी की क्लासेस छोड़ दी। मैं उनको कह रही हूँ क्या करूँ यार, दुख आ पड़ा ना। और हाँ जी पैसे तो मैंने लिए ही नहीं। अब जब पैसे नहीं लिए तो जो मेरा ऐसा तो मैं, मैंने तो मैं पेड कोर्स तो चलाया नहीं जी कि मैं मुझे गर्दन पकड़ के आप लटका दो कि करो करो करो, फिर भी मैं कर रही हूँ, गलती हो गई मुझसे, ठीक है, तो इतना तो माफ़ कर देंगे ना आप, इतना तो कर देंगे ना मेरे पे दया इतनी तो।
एंड दोज जिन्होंने इतना, भाई एक और चीज़ आप लोगों से कहना चाहूँगी, जो मेरे सपोर्ट जितना थोड़ा बहुत मिल रहा है, मैं तो ये कह रही हूँ भाई थोड़ा बहुत सपोर्ट दे पा रही हूँ, ज़्यादा तो मैं दे नहीं पा रही हूँ, थोड़ा बहुत सपोर्ट जिन्हें मैं दे पा रही हूँ, और बाकी के जो लोग तैयारी अपने आप कर रहे हैं, आप जो लोग मेरा जरा से सपोर्ट के साथ अपनी बहुत सारी तैयारी खुद कर रहे हैं, यकीन मानिएगा मेरी माँ ऊपर से आपको आशीर्वाद दे रही है। मेरी, मैं, मैं इस लायक नहीं हूँ कि मैं किसी को कुछ और कोई कह सकूँ, मगर आप ऑलरेडी जो है विनर्स हैं और आप जो है वो करें। और जो लोग केवल और केवल, मुझे लगता है ये सिर्फ पक्का, सिर्फ हंड्रेड परसेंट झूठ है अगर कोई ये कहता है कि हम सिर्फ आप ही के भरोसे हैं, ये एक पक्का झूठ है, क्योंकि इतना तो कोई उस पर भी नहीं करता, लोग अपनी तैयारी अपने आप भी करते हैं। और अगर एक हफ्ते से कोई इंसान नहीं आ रहा होता है तो अपने आप कुछ तो करते ही हैं। तो मैं एक सिंपल सी चीज़ ये कहना चाहूँगी, जो अपने आप तैयारी कर रहे हैं, एक मेरा थोड़ा सा सपोर्ट के साथ आप तैयारी कर रहे हैं तो बहुत अच्छा है और आप लोग बहुत अच्छा करेंगे। और बाकी भाई सबकी एक्सपेक्टेशंस तो मैं पूरी कर नहीं सकती, क्या करें, हारी बीमारी, दुख, सब तकलीफ़, और बहुत बड़ा दुख जो है वो सबकी ज़िंदगी में आता ही रहता है, मेरी भी ज़िंदगी में आ गया, तो मैं उनकी एक्सपेक्टेशंस पूरी नहीं कर पाई, सॉरी फॉर that. और चाहे तो वो इस चैनल को बिल्कुल, ये चैनल बेकार है उनके लिए, वो छोड़ के जा सकते हैं, क्योंकि मेरे को पसंद करने वाले, प्यार करने वाले भी बहुत हैं जो इस चैनल से लगातार जुड़ रहे हैं। बस इस आज इतना ही कहना चाहूँगी और इसके साथ ही मैं अब आगे इसको चैनल को वो, वो को, चैनल को नहीं, इस सेशन को आगे बढ़ाना चाहूँगी। Now question number 11 है, transform the given sentence and change into noun. Noun में क्या चेंज करना है पहले ये देखिए। Parul sympathizes with the needy and poor. Sympathizes word को हमें नाउन में चेंज करना है, ये अंडरलाइंड हुआ होना चाहिए था। Parul is sympathetic towards needy and poor. सबसे पहले पारुल को अगर सिंपैथेटिक कहते हैं तो सिंपैथेटिक एडजेक्टिव है, क्योंकि is R M was were के बाद या तो नाउन लगता है, एडजेक्टिव लगता है, लेकिन यहाँ पारुल की क्वालिटी बताई जा रही है तो सिंपैथेटिक है। Parul treats needy and poor how, with sympathy हो गया, तो ये एडवर्बियल फ्रेज जो है वो बन गया। Parul has sympathy for the needy and poor. अब यहां से ये देखिए पारुल, ये वर्ब के बाद पारुल हैज what, has और हैव के बाद सिर्फ नाउन लगता है, तो पारुल जब हैज और हैव जो है वो मेन वर्ब की तरह यूज होते हैं, तो पारुल हैज सिंपैथी, तो सिंपैथी जो है नाउन के रूप में चेंज हो गया, Parul has sympathy for the needy and poor. Now question number 12, transform the given sentence by changing into verb. ये प्लेजर uh, वर्ड को वर्ब में चेंज करना है। The examination result gave her pleasure, the examination result pleased her, the examination result gave her pleasure, the she was pleased by her examination result, she was pleased to see her examination result. अब एक बात है कि इस सेंटेंस में जो वर्ब uh, है वो सी भी है, सॉरी she was pleased वो वो भी है, और she was pleased to see her examination द्वितीय है, लेकिन सेंटेंस एक्टिव वॉइस में लिखा हुआ है।
तो एक्टिव के सेंटेंस को अगर वर्ब में ट्रांसफॉर्म करना है तो एक्टिव में ही करेंगे। The examination result pleased her, तो इसीलिए इसमें क्या आएगा? ए आएगा। नाउ क्वेश्चन नंबर 13, uh, ये क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ हो गई है, क्वेश्चन uh, गायब हो गया, एक्चुअली क्वेश्चन ही गायब हो गया। क्वेश्चन ये था transform the given sentence into interrogative. Question ये था, मैं क्वेश्चन लिख देती हूँ। क्वेश्चन ये था कि a great deal of research has been done on the science project. ये क्वेश्चन था, इसमें तो क्वेश्चन ही गायब हो गया एक्चुअली। तो a great deal of research has been done on the science project, इसे हमें इंटेरोगेटिव में चेंज करना था। तो इंटेरोगेटिव मैंने आपको बताया अगर सेंटेंस अफर्मेटिव है तो नेगेटिव इंटेरोगेटिव बनेगा। तो कैसे बनेगा? Has a great deal of research not been done on the science project, तो इसका आएगा a great, has a great deal of research not been done on the science. तो ये जो uh, ऊपर का ऑप्शन है, ऑप्शन दिया हुआ था, क्वेश्चन नहीं दिया हुआ था, तो ये आएगा has a great deal of research not been done on the science project. तो इसका आंसर है ए, क्वेश्चन ऊपर है। Question number 14, it transform the given sentence into complex sentence. Complex sentence का मतलब होता है कि सेंटेंस जो होता है उसमें एक प्रिंसिपल और एक सबॉर्डिनेट क्लॉज होना चाहिए। We have informed her of her success, तो we have informed her of what? Of her success. We have informed her of her success, तो अब है we have informed her that she has succeeded. We have informed her of her success, we have informed her of her being successful, ये भी सिंपल है। She has been informed by us of her success, ये भी सिंपल है। We have informed her that she has succeeded, ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। We have informed her what? That she has succeeded, noun clause. तो यहाँ पर ये प्रिंसिपल एंड सबॉर्डिनेट क्लॉज है, तो ये यहाँ पर बनेगा। Question number 15, transform the given sentence into compound sentence. Everyone knows that the earth is round. ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, इसे आपको किस में चेंज करना है? कंपाउंड में। कंपाउंड का मतलब होता है एक प्रिंसिपल क्लॉज, एक कोऑर्डिनेट क्लॉज। कोऑर्डिनेट क्लॉज का मतलब होता है इक्वल रैंक की क्लॉज। अगर सबॉर्डिनेट के साथ लग गई तो सबॉर्डिनेट की कोऑर्डिनेट, अगर प्रिंसिपल के साथ लग गई तो प्रिंसिपल की कोऑर्डिनेट, ठीक है। और जोड़ता कौन है? कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। दैट डिपेंड्स कि वो सबॉर्डिनेट की कोऑर्डिनेट है या प्रिंसिपल की कोऑर्डिनेट है। तो एवरीवन नोज, अब इसमें कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन देखिए, the earth is round and everyone knows it. दो सेंटेंसेस हैं, the earth is round principal, everyone knows it, ये भी प्रिंसिपल है। प्रिंसिपल के साथ दूसरी प्रिंसिपल आई, वो कोऑर्डिनेट मानी जाएगी और कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन से जुड़ी हुई है, इसीलिए इसका आंसर है ए।
Rajdhani Express is the fastest train. ये मैं अभी अभी आपसे थोड़ी देर पहले कहा भी था कि वैसे तो ट्रेन के नाम क्या है द भी लगना चाहिए, the Rajdhani Express is the fastest train, तो इसको ऑफ ऑल भी आना चाहिए था, तो इसमें आना चाहिए था no other train is as fast as the Rajdhani Express, या there is no other train as fast as Rajdhani Express, the the बीच में लगना चाहिए था। तो दोनों ऑप्शंस ठीक हैं इसके, both A and B. The tea is too hot for me, the tea is too hot for me, too के साथ अगर आ रहा है तो उसको बदलते हैं सो में और that clause जो है वो लगाते हैं। अगर आप इस पे कर रहे हैं टू वाला जो होता है वो सिंपल सेंटेंस होता है, उसको कॉम्प्लेक्स में बनाना होता है कैसे, तो उसको सो that से बनाते हैं। The tea is so hot that I can not take it, तो यहाँ पर बनेगा, अगर टू हटाना होता है तो सो और दैट लगाते हैं, क्योंकि सो जो होता है वो अपने बाद एडजेक्टिव लेता है, दैट उसका जो है वो रिजल्ट बताता है। The tea, this tea is so hot that I can not take it. Transform the given sentence into compound. Coming to me, Anita delivered the letter. Coming to me, uh, ये जो है प्रेजेंट पार्टिसिपल में करा गया है। अब आपको इसे कंपाउंड में बदले, Anita came to me and delivered the letter. दो सेंटेंसेस होने चाहिए, अगर सबका सब्जेक्ट एक ही, दोनों का एक ही है तो एक ही बार यूज होगा, दोनों बार यूज नहीं है। तो Anita came to me and delivered the message. Transform the given sentence into complex. Buy one shirt and get one shirt. तो अगर यहाँ पर उसमें अगर कॉम्प्लेक्स में बनाना है, ये कंपाउंड सेंटेंस है, buy one shirt and get one shirt, ये एक कंपाउंड सेंटेंस है। अब इससे पता चल रहा है कि ये कंडीशन बता रहा है, तो कंडीशन बताना है, तो वहां पर देखिए, if you buy one shirt you get another shirt free, if you buy one shirt you get one free, a shirt free on purchase of a shirt, buy one shirt to get, if you buy one shirt you get another shirt free. तो ये यहाँ पर है buy one and get one है, you get another दूसरी शर्ट, तो ये if you buy one shirt you get another one free. Listen and I will give you all, ये फिर वही सेंटेंस जो है ये कंपाउंड है, तो इसको जो है आपको सेंटेंस को हमें जो बनाना है वो उसको कॉम्प्लेक्स में बनाना है। Listen and I will give you all, if you listen to me I will give you all, तो यहाँ पर है if you listen I will tell you all, if you listen to me I will tell you everything. मुझे तो लग रहा है कोई सा भी ठीक नहीं है।
I will give you all, ये होना चाहिए था। If you listen I will tell you all, if you listen to me I will tell you everything. ये तो सारे गलत हो रखे हैं इसमें तो option if you listen, if ये you listen to me I will give, I will tell you everything, if you listen to me, मेरे ख्याल से डी उसको मानेंगे। If you listen to me I will tell you everything, if you listen, क्योंकि इसमें object I will tell you all, तो ये मैंने इसमें डी जो है करा है। If you listen to me I will tell you everything, I will give you all को इन्होंने टेल यू एवरीथिंग में ले लिया है। तो ये तो हुए हमारे 20 क्वेश्चन ट्रांसफॉर्मेशन के। अब उसके बाद जो मैंने नेक्स्ट जो लिया है, 26 मिनट मुझे इसमें हो गए हैं वैसे, तो मैंने अब इसके बाद लिया है दैट इज Mulk Raj Anand का The Lost Child. तो चलिए मुल्क राज आनंद का The Lost Child जो है वो बता देती हूँ। और मुल्क राज आनंद का The Lost Child, सबसे पहले मुल्क राज आनंद के बारे में जान लेते हैं कि मुल्क राज आनंद जो हैं वो इंडियन English राइटर हैं और उनका बर्थडे जो है वो दिसंबर 12 1905 पाकिस्तान पेशावर में पैदा हुए। 98 की उम्र में उनकी मृत्यु हुई पुणे में और फादर थे लालचंद और मदर थी ईश्वर कौर। उनकी ज़िंदगी में काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो वो उसमें हुई। उनकी जो नॉवल थी द अनटचेबल, जिसमें उन्होंने इंडियन कास्ट सिस्टम पे लिखा था, अनटचेबिलिटी पे लिखा था, दैट क्रिएटेड अ स्टेट। 1935 में आई हुई वो नॉवल ने एक स्वीपर की लाइफ के बारे में बताया था एंड दैट क्रिएटेड, क्योंकि उस समय ए, ये इस पर लिखना भी एक बहुत बड़ी बात थी। And he was called a propagandist. उनको प्रोपेगेंडिस्ट की उपाधि से इसलिए नवाजा गया था क्योंकि ये माना गया था, बाद में क्रिटिक लोगों ने उन्हें ये कहा था कि he was a propagandist because कि एक कहावत आप लोगों जाके पैर ना पड़ी विवाही वो ता क्या जा, वो क्या जाने पीर पराई। तो उनका ये था कि if you have not lived amongst those who have been going through all these things or, or been going uh, through these these uh, operations, um, how can you write about them? So but he was the first person who thought of this and uh, उन्होंने इसके बारे में लिखा। And he was very much influenced by the philosophy of Mahatma Gandhi, and um, that influence can be is, that influence is visible in his novel Untouchable. तो चलिए मोर फैक्ट्स लेते हैं। पहले इंडियन राइटर थे English लैंग्वेज में जिन्होंने इंटरनेशनल सिनेरियो में अपना जो है छाप छोड़ी। Mulk Raj Anand was an author with hundreds of novels, short stories and novels तो इतने नहीं हैं मगर शॉर्ट स्टोरीज, एसेज बहुत सारे हैं। Considered a pioneer of the Anglo Indian fiction. Blurred हो रहा है, Now He is best remembered for his depiction of the poorer class of people in India and their plight. His writings are rich with the realistic and touching portrayal of the problem of the common man. वो जो लिखते थे वो उनकी एक पुअर क्लास, चाहे आप उनका नॉवल अनटचेबल पढ़ें, चाहे कुली पढ़ें, चाहे two leaves and a bud पढ़ें, हाँ जो भाई जो इन जो उन्होंने भाई द सेवन समर्स और उसके बारे में लिखा, जो उनकी ऑटोबायोग्राफिकल वर्क है उसको छोड़ दीजिए, बाकी उन्होंने two leaves and a bud, Coolie, Untouchable, इन सब के बारे में, इन सब में उन्होंने कॉमन पीपल के बारे में बताया है। Uh, Mulk Raj Anand was much too familiar with the problems of the poorer sections himself. वो, uh, वो एक कॉपर स्मिथ के बेटे थे, बाद में उनके फादर जो हैं वो आर्मी में जो है वो चले गए थे। He had witnessed cruelties of unimaginable horrors unfold before his own eyes. All that stemmed from the caste system. ये सब भारत के कास्ट सिस्टम में जो कास्ट सिस्टम था, जो <clears throat> परियास के ऊपर जो अत्याचार होता था, and he witnessed all those things और and he jotted down in his novels. Like a marginalized curse, he was an avid learner and went to Cambridge for higher education. वो higher education के लिए Cambridge गए और he involved there, he became uh, actively involved in politics. He later returned to India to campaign for the cause of India's independence. A bold and outspoken writer, he exposed several of India's evil practices through his writing. मैंने अभी आपको बताया कि उन्होंने अपनी writing से बहुत सारी uh, जो है इंडिया की में जो मेल प्रैक्टिसेस थी उनके बारे में उन्होंने लिखा। He was a prolific writer and authored a great number of works. Most of them were a commentary on the social structure of his time. अब अगर इनके बारे में ये सारा उनकी जो मैंने अभी आपको बताया कि वो जो है ये उनकी लाइफ हिस्ट्री है। एक्चुअली जब उनके फादर जो हैं वो लालचंद, वो एक कॉपर स्मिथ थे और बाद में वो जो है आर्मी में जो है क्लर्क के तौर पे काम करते थे। और मुल्कराज आनंद जो है वो रिलीजन और कास्ट से संबंधित समस्याओं को बहुत बचपन से ही देखते चले आ रहे थे। और उन्होंने he was in love with a Muslim girl Yasmin, और जो अनफॉर्चुनेटली ऑलरेडी मैरिड थी, और ही क्योंकि वैसे भी वो एक मुस्लिम लड़की से शादी नहीं कर सकते थे, और एक उनकी रिलेटिव थी जिन्होंने जिनको सोसाइटी से ऑस्ट्राइज ऑस्ट्रसाइज कर दिया गया था, उनकी सुसाइड ने भी उन पर काफ़ी गहरा इम्पैक्ट जो है वो डाला था, क्योंकि उन्होंने अपना फूड एक मुस्लिम के साथ शेयर कर लिया था। That's why उनकी जो रिलेटिव थी उन्हें ऑस्ट्रसाइज कर दिया गया था, फिर बाद में उन्होंने आत्महत्या कर ली थी। इस चीज़ का गहरा प्रभाव मुल्कराज आनंद पर पड़ा था कि भारत में कास्ट सिस्टम क्या ना करवा दे।
उसके इन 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 जो भी ये इवेंट्स हुए इनको इन्होंने अपने शब्दों में ढाला है। खालसा कॉलेज अमृतसर में पढ़े, फिर यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब में, फिर उसके बाद जो है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में भी, भी उन्होंने अपना पार्टिसिपेशन जो है वो दिया। कुछ समय के लिए उनको जेल भी भेजा गया। उसके बाद वो लंदन गए थे और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में पीएचडी करी उन्होंने 1929 में, और उसके बाद जो है वो English लैंग्वेज में के एक प्रोलिफिक राइटर बन गए। टी एस इलियट की मैगजीन क्राइटेरियन में भी उन्होंने अपना जो योगदान है वो दिया है। इसके बाद आ, ये सारा उनके बारे में ही है। और अवार्ड्स एंड अचीवमेंट्स अगर देखते हैं तो उनको पद्म भूषण मिला है, इंडिया का थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। ही जो है he was awarded with the Padma Bhushan. और he won the Sahitya Akademi award for the novel the Morning Face. Morning Face के लिए उन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था, उससे पहले उन्हें पद्म भूषण अवार्ड जो है वो मिला था। नाउ अब हम अगर लॉस्ट चाइल्ड के बारे में कहें तो ये एक जो है उनकी एक शॉर्ट स्टोरी है, जो लॉस्ट चाइल्ड है, एक छोटे से बच्चे का। एक्चुअली उन्होंने एक वर्णन करा है एक बच्चे का, एक लोअर क्लास के बच्चे का, कैसे जो है वो अपने पेरेंट्स के साथ एक मेले में घूमने के लिए जाता है, कहाँ, और वो खो जाता है। तो ये पूरी जो कहानी है, जो नरेटर है वो बच्चा है, और बच्चा जो है वो अपने पर्सपेक्टिव से ये कहानी सुना रहा है। तो it was the time of spring festival, spring का समय है। There was great excitement in the atmosphere, यानी कि बसंत ऋतु है, बहुत एटमॉस्फेयर में एक्साइटमेंट है। The people could be seen busy going to the fair, लोग जो है एक मेले में, बसंत के मेले में जा रहे हैं, सब लोग बहुत खुश हैं। Some walked, some rode on horses, others sat being carried in bamboo and bullock carts. कुछ लोग जो हैं वो चल रहे हैं, कुछ घोड़ों पे जा रहे हैं, कुछ बैलगाड़ी में बैठ के जा रहे हैं। A child was also heading towards the fair along with his parents. बच्चा भी अपने पेरेंट्स के साथ जा रहा है। He was very happy and excited, बहुत खुश है, एक्साइटेड है। While his parents were going ahead with all their attention on reaching the fair, कि जो पेरेंट्स हैं वो आगे आगे जा रहे हैं, आ, वो बस फेयर में पहुंचना चाहते हैं, बच्चा जो है आसपास के माहौल को एंजॉय करता हुआ चल रहा है। The childish child's joy, <clears throat> बच्चा बहुत खुश होता है जब वो मेले में पहुंचता है, उसकी आंखें हर चीज़ पर जो है वो ठहरती हैं। The stalls of toys and sweets fascinated him too much. जब वो जो है उसको जो है स्वीट्स के और खिलौनों के स्टॉल्स देखता है, वो बहुत खुश होता है। वो उनको चाहता है, but was well aware of his father's harsh attitude, मगर उसे अपने फादर के बारे में पता है। His mother however tried to pacify him and divert his attention towards other things, लेकिन वो उसकी मदर जो है उसे पैसिफाई करने की कोशिश करती है। The child was so busy in observing different things in the fair that he used to lag behind his parents. बच्चा बिछड़ जाता है अपने पेरेंट्स से। जब भी वो कुछ चाहता है तो उसके पेरेंट्स के द्वारा उसे मना कर दिया जाता है। जब वो आगे बढ़ते हैं तो बच्चा जो है वो डेकोरेटिव आइटम्स देखने में लग जाता है, स्वीट्स को देख के उसके मुंह में पानी भर आता है और, अ, वो कहता है I want barfi. उसका फेवरेट जो स्वीट है that's barfi. He slowly murmured but he half knew as he begged that this plea would not be heeded. Uh, उसको पता है कि उसकी ये प्रार्थना, बर्फी की प्रार्थना उसकी कोई सुनी नहीं जाएगी, उसके फादर बर्फी के लिए भी मना कर देंगे। So without waiting for an answer he moved on. Then he got attracted to a garland of gulmohar, कि गुलमोहर के फूलों का गार्लैंड देखता है मगर उसको वो भी मांगता नहीं है। बड़ा सा-, सा-, समझदार सा बच्चा दिखाया है जिसको पहले ही पता है कि उसके पेरेंट्स उसको किसी भी चीज़ के लिए, अ, हामी नहीं भरेंगे। फिर कलरफुल बलून्स देखता है और वो चाहता है कि वो बलून्स खरीदे, मगर उसे पता है कि उसके पेरेंट्स इसको भी, अ, नहीं दिलवाएंगे। वो कह देंगे तो तुम बहुत बड़े हो गए हो, ब-, बलून से खेलने की तुम्हारी उम्र नहीं है। तो वो चला जाता है। दे-, वो उसके बाद वो एक स्नेक चार्मर देखता है, सपेरा। He like the music played by the charmer and wanted to stay for a while to listen to it. और वो बीन की आवाज़ थोड़ी देर के लिए सुनना चाहता है, मगर फिर भी वो डिस्करेज कर दिया जाता है उसके पेरेंट्स के द्वारा। Then he, uh, saw a round about swing and wanted to get a ride. फिर वो एक झूला देखता है, उस पर बैठना चाहता है। ये पूरी कहानी एक बच्चे के पर्सपेक्टिव से चल रही है। फिर उसके बाद वो जो है, uh, this time he could not resist himself and called for his parent. वो अपने पेरेंट्स को, मतलब इस समय वो अब बच्चा अपने पेरेंट्स को ढूंढता है, और जब वो पेरेंट्स को नहीं देखता तो वो मुड़ के देखता है, उसके पेरेंट्स है ही नहीं, बिछड़ गया अपने पेरेंट्स से। बच्चा जो है ना अब अपने पेरेंट्स को ढूंढता है, मगर उसको उसके पेरेंट्स मिलते ही नहीं है। फिर वो ये रियलाइज करता है कि मैं तो खो गया, और वो बेचारा फूट फूट के रोने लगता है। और वो कहता है, उसके बाद उसको एक, अ, जो है एक व्यक्ति मिलता है जो एक जो है उसको कंसोल करने की कोशिश करता है। उसे कहता है बर्फी खाएगा, बलून्स लेगा, मगर वो कुछ नहीं कहता है, मुझे बस मेरे घर जाना है, मुझे मेरे पेरेंट्स से मिलना है। और, अ, बच्चा सब चीज़ के वो कहता है I want my mother, मुझे मेरी माँ चाहिए, मेरे पापा चाहिए, और वो उसे कोई चीज़ उसे खुश नहीं कर पाती सिवाय जो है उसके पेरेंट्स के। और बच्चा उसमें ये नहीं दिखाया कि बच्चे को उसके पेरेंट्स मिले या नहीं मिले। तो this is a story, एक बच्चे के मनोभाव को बताती हुई ये स्टोरी है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। थोड़े एमसीक्यूज मैंने इसमें लिए हैं, कहानी के एमसीक्यूज तो मैं क्या ही कहूँ, लेकिन हाँ मैंने राइटर के एमसीक्यूज इसमें लिए हैं। Identify the name of the Mulk Raj first love whom he fortunately unfortunately could not get married. और जिस एक मुस्लिम लड़की से वो प्यार करते थे जो ऑलरेडी मैरिड थी, वो उससे शादी नहीं कर पाए, उसका जो है वो उनको बहुत मलाल रहा। ये उन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी में भी बताया है, और that is Yasmin. Mulk Raj Anand को साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था अपने नॉवल द मॉर्निंग फेस के लिए। Now the next question is, identify the Indian writer who used to publish short reviews in T.S. Eliot's magazine Criterion. T.S. Eliot की मैगजीन क्राइटेरियन में वो अपना योगदान देते थे, तो इसलिए Mulk Raj Anand. Now the next question is, Mulk Raj Anand Untouchable is a harsh comment on. अब आप इसमें क्वेश्चन देखिए कि मुल्कराज आनंद की जो अनटचेबल थी, जिसके लिए उन्हें प्रोपागेंडिस्ट भी कहा गया था, वो किस चीज़ पर एक कमेंट थी? वो कमेंट थी British government in India, British society in India, Indian caste system, British culture in India. तो वो है that is Indian caste system. Identify the English writer who wrote the introduction of Untouchable. Untouchable का इंट्रोडक्शन किसने लिखा? एक्चुअली अनटचेबल जब उन्होंने लिखी थी तो उसके बाद वो आ, महात्मा गांधी से भी उन्होंने पूछा था उस नॉवल के बारे में और उन्होंने उसमें काफ़ी चेंजेस जो हैं वो करवाए थे। उन्होंने कहा था कि जो ये नॉवल तुमने लिखा है इस तरीके की भाषा जो हरिजन्स है वो नहीं बोलते। तो फिर उस मतलब काफ़ी सारे चेंजेस करे, मगर ये नॉवल को कई बार रिजेक्ट करा गया। तो उसके बाद इसका प्रीफेस ई एम फॉस्टर ने लिखा था, फिर उसके बाद ये नॉवल जो है इट गॉट पब्लिश्ड। फिर मतलब इसको फिर से तो ये प्रीफेस था ई एम फॉस्टर के द्वारा लिखा गया। Who has written Conversation and Bloomsbury, ये उनके आ, जो है ये वर्क का नाम है कॉन्वर्सेशन एंड ब्लूम्सबरी। तो ये ब्लूम्सबरी एक ग्रुप था, अगर आपको पता हो, वर्जीनिया वुल्फ जो है वो इसकी आ, जो है लीडर मानी जाती हैं। कॉन्वर्सेशन एंड ब्लूम्सबरी, तो ये किसने लिखा है, ये वर्क जो है वो किसका है, that is of Mulk Raj Anand. Nine Moods of Bharat is a work of, ये मैंने क्वेश्चंस इसलिए लिए हैं क्योंकि वो क्वेश्चंस हैं जो राइटर से संबंधित क्वेश्चंस हैं, ग्रेजुएशन लेवल के क्वेश्चंस यही हो सकते हैं। तो Nine Moods of Bharat is a work of, अभी तो हम ये पढ़ रहे हैं तो हमें पता है मुल्कराज आनंद की बात की जा रही है, मगर ये जो चीज़ है वो इसलिए बतानी है कि भाई अगर तीन चार क्वेश्चंस आते हैं तो नाइन मूड्स ऑफ भारत किसने लिखा है, that is by Mulk Raj Anand. Who has written Power and Pity, Power and Pity किसने लिखा है, वो भी मुल्कराज आनंद ने ही लिखी है। तो these are some questions. Who has written Reflection on Golden Bed and Other Stories, ये भी जो है वो मुल्कराज आनंद का ही है। और कुछ क्वेश्चंस मैं आप लोग को इससे संबंधित वो भी करा देती हूँ जो टेक्स्ट बेस्ड है। द चाइल्ड वाज गोइंग, ये बहुत ही बहुत ही मेरे हिसाब से बहुत साधारण क्वेश्चंस है, तो मुझे नहीं लगता इस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, मगर फिर भी थोड़ी सी फॉर्मेलिटी के लिए एक दो क्वेश्चन करा देती हूँ। The child was going to dash along with his dash. Child बच्चा कहाँ जा रहा था, तो बच्चा जा रहा था टेम्पल, फेयर, टेम्पल, सिटी। बच्चा जा रहा था मेले में, किसके साथ, अपने पेरेंट्स के साथ। तो इसका आंसर है fair parents. Question number 10 है, the child was attracted by the music of the snake charmer, yet he moved on. Why? His parents had forbidden him to hear such coarse music. His parents were saying come child come. Uh, the child was afraid of the, uh, cobra. The child did not want to be left behind. But parents कहे जा रहे थे come child come, आओ भाई आओ।
तो ये है, अभी देख लेती हूँ एक आधा क्वेश्चन और। Uh, the child asked for a garland of flowers, but then he moved on without waiting for an answer. Why? Because he knew his parents would refuse to buy him those flowers. His knew his parents would, they were cheap flowers, both A and B above, neither A. He knew his parents would refuse to. उसके जानता था उसके पेरेंट्स उस फ्लावर्स को खरीदने के लिए मना कर देंगे। At, uh, what point in the fair did the child lose his parents? मैंने बताया था आपको कि जब वो एक, अ, झूला था उसके पास खड़ा था। At the sweet meat shop, at the flower shop, at the balloon sellers, at the roundabout. तो बच्चा तब जो है, अ, वो ख-, खोया जब वो झूले के पास था। तो that is what did the child want to have at the flower shop. बच्चा जो है वो फ्लावर शॉप पे क्या चाहता था? तो that is ये जो है garland of roses, garland of violets, garland of gulmohar, a garland of, uh, lilies. तो बच्चा चाहता था गार्लैंड ऑफ गुलमोहर, तो that is garland of gulmohar. Who is the author of the lesson The Lost Child? बहुत ही मुश्किल क्वेश्चन है। Who is the author of the lesson The Lost Child? फिर भी पता होना जरूरी है। That is Mulk Raj Anand. Mulk है ये, Mulk Raj Anand. So these are some of the questions, और बाकी के क्वेश्चंस जो हैं वो समरी बेस्ड हैं that you can do yourself as well. तो बस आज के लिए इतना ही। कोशिश ये कर रही हूँ कि इस तरीके से करके करवा दूँ। आ, अगर कोई इंसान अपना दुख नहीं बताता है तो इसका मतलब ये नहीं होता कि वो दुखी नहीं होता, बस सबके अपने अपने एक्सप्रेस करने के तरीके होते हैं, ठीक है। तो मैंने फिर वही वाली बात कह रही हूँ, मैंने आपसे जो प्रॉमिस किया था मैंने प्रॉमिस नहीं तोड़ा। जो मैं कर रही हूँ मेरा एक अब बहुत ज़्यादा सपोर्ट जो है नहीं हो रहा, थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत सपोर्ट है। आप दिल से ये चीज़ देखिएगा और, अ, ऑनेस्टली बताइएगा, क्या, अ, जो मेरा कंटेंट है या वो चीज़ है, क्या वो अच्छा नहीं है, क्या वो चीज़ आपके लिए हेल्पफुल नहीं है? फिर वही वाली बात, मैंने तो इससे कुछ भी नहीं कम-, मैं कोई कमाने के लिए तो ये चीज़ कर नहीं रही हूँ, एक सपोर्ट देने की कोशिश करी थी और वही एक थोड़ा सा इमोशनल सपोर्ट मैं भी आप लोगों से चाहती हूँ और कुछ नहीं। फिर मैं जो कर रही हूँ, मेरा जो लैप्स हुआ वो चीज़ है, बहुत सारी चीज़ें हो गई, नहीं कर पाए, क्यों? क्योंकि मैं आप लोगों को एक सिंपल सी चीज़ कहती हूँ, काम सारा मैं ही करती हूँ, कंपाइल करने का सारी चीज़ का। और अगर मैं ठीक रहूँगी तभी मैं काम कर पाऊँगी, अगर मेरे घर में प्रॉब्लम होंगी तो मैं कहाँ से कर पाऊँगी। तो फिर भी मैं, मैंने जो एक प्रॉमिस किया था कि मैं कर पाऊँगी, तो I am just saying again and again, मेरा एक थोड़ा छोटा सा सपोर्ट है, छोटा सा सपोर्ट जो है मैं कर रही हूँ। सबसे बड़ी बात है बिना किसी, आ, किसी चीज़ के मिलने के उसमें जो है वो कर रही हूँ। तो मैं जो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स जो है, जो मुझसे दिल से जुड़े हुए हैं, उनसे केवल इतना ही चाहूँगी कि अगर जो है मेरे इस छोटे से सपोर्ट को आप लोग अगर उसे हेल्प हो रही है तो ठीक है, अच्छी बात है, नहीं भी हो रही तो प्लीज़ इस समय एडजस्ट कर लीजिएगा, आगे फिर जो है मैं, वरना तो मैं चीज़ें कर ही देती हूँ। और बस और क्या कहूँ।